हेलो जी, कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। एक पैन ले लेंगे, पैन में हम डाल देंगे एक गिलास दूध और दूध को अच्छे से हम गर्म होने देंगे। दोस्तों, इस रेसिपी के लिए हमने वाइट bread का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें brown bread का भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, कोई मैटर नहीं करता, आप वाइट bread का यूज़ करिए या brown bread का यूज़ करिए, रिज़ल्ट आपको सेम ही मिलने वाला है। और ऐसे रफली तोड़ के हमने bread को इसमें हमने डाल दिया है और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा, यकीन मानिए ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसके आगे रेस्टोरेंट और ढाबे वाली जो रेसिपीज़ हैं ना दोस्तों, वो भी फेल होने वाली हैं। लगातार इसको मिक्स करते रहिए, जब तक मिक्स करिए तब तक जो bread है अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब ना कर ले और बिल्कुल आपको मावा वाला जो टेक्सचर है ना इस रेसिपी के अंदर आने वाला है। बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है आज की। दोस्तों, इस रेसिपी को लास्ट तक पूरा देखिएगा, बहुत ही इनोवेटिव रेसिपी है। आज इस रेसिपी को हमने दूध, ब्रेड और पालक का यूज़ करके बनाया है, तो बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी दोस्तों आज की बनने वाली है। कोई आपको सब्जी अगर समझ में ना आए ना तो इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई कर सकते हैं। आप बड़े बड़े रेस्टोरेंट ढाबों में जाते हैं, महँगी से महँगी सब्जियों को ऑर्डर करते हैं, पर इस रेसिपी को एक बार आप घर पे ट्राई करके देखिएगा ना दोस्तों, तो आप रेस्टोरेंट और ढाबे की सब्जियाँ जो है ना वो भूल जाएंगे। एक बार इस रेसिपी को घर पे बना के ज़रूर देखिएगा। अब अच्छे से देखिए डो के फॉर्म में आ चुका है। उस स्टेज पे हमने गैस को बंद कर दिया था और इसको हम टोटली ठंडा कर लेंगे। जैसे ही दोस्तों ये ठंडा हो जाएगा ना, इसमें हम डाल देंगे वन थर्ड कप हमने कॉर्नफ्लावर का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें कॉर्नफ्लावर आपको यूज़ नहीं करना है तो आप, आप इसमें बेसन या चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हमने डाल दिया आधी छोटी चम्मच जीरा, स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हमने डाला है गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच हमने डाला है लाल मिर्च का पाउडर, हमने और थोड़ी सी हमने डाली थी काली मिर्च भी। अब इसको सारे मसालों को इसके साथ हम डो के साथ अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको हमको दोस्तों ना अच्छे से हमको मिक्स करना है और बिल्कुल डो के फॉर्म में ले आना है। देखिए अच्छे से हमने इसको दोस्तों मिक्स कर लिया है। अब क्या करेंगे दोस्तों, अभी आपको थोड़ा थोड़ा ना चिपचिपा लग रहा होगा, पर ये दूध और bread की वजह से थोड़ा थोड़ा जो ये बैटर है थोड़ा सा चिपचिपा ही होता है। तो आप क्या करिएगा, घबराइए मत, हाथों को अच्छे से आप ग्रीस कर लीजिए ऑयल से। अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बनाना स्टार्ट करते हैं। जब ऑयल लगा लेंगे ना तो ये हाथों में आपके चिपकेगा भी नहीं और बहुत ही ईजिली जो है ये बॉल्स हैं जो ना दोस्तों बन के रेडी हो जाएंगे। ये देखिए अच्छे से हमने बॉल्स को तैयार कर लिया है। अब दूसरी साइड में हमने ऑयल रखा हुआ था गर्म होने के लिए। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा इन छोटे छोटे बॉल्स को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको फ्राई करना स्टार्ट कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको हम फ्राई करेंगे। फुल फ्लेम पे इसको मत फ्राई करिएगा, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे।
अच्छे से इसको फ्राई करना है। देखिए इसमें दोस्तों हल्का हल्का सुनहरा कलर भी आना स्टार्ट हो चुका है, पर मुझे थोड़ा सा कलर और सुनहरा चाहिए तो इसको हम अभी और पका लेंगे। ये देखिए लगातार इसको पकाते हुए देखिए मुझे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और इसमें बिल्कुल सुनहरा कलर आ चुका है। इस स्टेज पे हम इसको कढ़ाई से निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार से ये जो बॉल्स है ना, जब आप एक भी बॉल आप खा के देखेंगे ना, आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इसको दो दो bread से बनाया है। आपको लगेगा कि आपने इसमें मावे का भी यूज़ किया है। बिल्कुल मावा वाला टेक्सचर आता है इस रेसिपी के अंदर। दोस्तों एक बार इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। ये देखिए मैंने सारी बॉल्स को इसमें से निकाल लिया था। अब क्या करेंगे, एक भगोने में हमने दोस्तों पहले से ही पानी रखा हुआ था गर्म होने के लिए। अब इसमें हम पालक को डाल देंगे। पालक को पहले अच्छी तरह से पहले धो के कट कर लिया था। अब सारी पालक को इसमें हम ऐड कर देंगे और पालक को हम अच्छे से तीन से चार मिनट के लिए हमको ब्लांच करना है। जो अगर हम कुकर में पालक को अच्छे से हम बॉईल कर देते हैं ना, तो पालक के सारे पोषक जो अच्छे तत्व होते हैं ना, वो वो तो वहीं पे ख़त्म हो जाते हैं। इसलिए आप पालक को इस इस तरीके से आप ब्लांच करेंगे ना, तो सारे पोषक तत्व जो हैं पालक के बरकरार रहेंगे। अब क्या करेंगे, पालक अच्छे से हमारी ब्लांच हो चुकी है और इस टाइम पे हम बिल्कुल इसको हम ठंडे पानी में डालने वाले हैं। ठंडे पानी में डालने में क्या होगा, इसका जो कुकिंग प्रोसेस है दोस्तों वहीं पे रुक जाएगा, वहीं स्टॉप हो जाएगा और हमको बिल्कुल पालक का एग्जैक्ट कलर जो है ग्रीन कलर वो मिल जाएगा सब्जी के अंदर हमारी। ये देखिए पालक को अच्छे से हमने ब्लांच कर लिया और ठंडे पानी में भी डाल दिया था। इस स्टेज पर हम पालक को निकाल लेंगे। अब एक मिक्सर का जार ले लेंगे और पालक को इसमें हम ऐड कर देंगे और पालक की प्यूरी को हमको रेडी करना है इस रेसिपी के लिए। अब पालक की जो प्यूरी है रेडी हो चुकी है। ये देखिए बिल्कुल बिना पानी डाले हुए इसको हमको पीसना है। अब हम ले लेंगे लहसुन और लहसुन को हम क्रश करना स्टार्ट कर देंगे। ये जो कुटा हुआ लहसुन का जो फ्लेवर आता है ना दोस्तों इस रेसिपी में बहुत ही मज़ेदार लगता है। बहुत ही फ्लेवरफुल ये सब्ज़ी जो है ना बनके तैयार होने वाली है। अचानक से कोई मेहमान आ जाए या आपको कोई सब्ज़ी समझ में ना आए ना, तो दोस्तों इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखिएगा। यकीन मानिए एक बार आप इस सब्ज़ी को बनाएंगे ना तो बार बार बनाएंगे। अब ऑयल जैसे ही गर्म हो गया था, इसमें हमने डाल दिया है जीरा, हींग और कुटा हुआ लहसुन। अब सबको अच्छे से हम भून लेंगे ताकि जो मसालों का जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। अच्छे से इसको भूनना हमको स्टार्ट करना है ताकि जो कच्चापन है वो लहसुन का अच्छे से निकल जाए। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि मेरे आने वाले नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। अब दो प्याज ले ली हैं, उनको मैंने बारीक काट लिया था। अब प्याज को भी हम लहसुन के साथ अच्छे से भूनना स्टार्ट करेंगे। तब तक इसको भूनेंगे जब तक इसमें प्याज में से भी कच्चापन ना निकल जाए। प्याज को हमको सुनहरा होने तक अच्छे से भून लेना है। ये देखिए प्याज में भी अच्छा सा सुनहरा कलर आ चुका है। अच्छे से हमने इसको भून लिया था। इस स्टेज पे हम डाल देंगे टमाटर की टमाटर की प्यूरी डाल दी है हमने। हमने इसमें टमाटर के साथ ही ना तीन से चार हरी मिर्च ले ली थी, उसको भी हमने ग्राइंड कर लिया मिक्सर में और इसकी प्यूरी बना के तैयार कर ली।
अब प्याज टमाटर को अच्छे से हम भून लेंगे, बहुत ही अच्छे से भूनेंगे ताकि इस टमाटर का भी जो कच्चापन है वो निकल जाए और आपको बिल्कुल परफेक्ट जो है मसाला जो है मिलके तैयार हो जाएगा, बन के तैयार हो जाएगा इससे। इस स्टेज पे हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, कुछ मसाले ऐड कर रहे हैं, स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर। अब इसमें हम डाल देंगे दोस्तों आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अब इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हमने काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ किया है। आप कोई भी इसमें से अगर मसाले नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप खाली नमक, हल्दी और गरम मसाले से भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। अब मसालों के साथ प्याज टमाटर को अच्छे से हम भूनना स्टार्ट करेंगे। जब तक भूनेंगे तब तक इसमें से ऑयल रिलीज होना स्टार्ट ना हो जाए। बहुत ही अच्छे से इसको दोस्तों हमको भून लेना है। दोस्तों अचानक से अगर कोई मेहमान आ जाए ना तो आप इस सब्ज़ी को फटाफट से बना के उनके आगे सर्व कर सकते हैं। वो पहचान भी नहीं पाएंगे कि आपने इसको घर पे बनाया है। देखिए अच्छे से जो है ऑयल देखिए रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है। इसका मतलब जो मसाला है हमारा अच्छे से भून चुका है। देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारा मसाला जो है भून चुका है, इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं है। इस स्टेज पे हम डाल देंगे आधा कप दूध। और दूध से क्या होगा ना दोस्तों, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आएगा इस सब्जी के अंदर। बहुत ही मज़ेदार ये सब्जी जो है ना हमारी दोस्तों बन के तैयार होने वाली है। अगर आप दूध का यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसमें फ्रेश क्रीम या घर की जो ताज़ी मलाई होती है ना उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इस स्टेज पे हम बॉल्स को भी इसमें डाल देंगे जो हमने बना के रखी थी। अब इसको भी हम मसाले के साथ अच्छे इस तरह भून लेंगे ताकि बॉल्स में भी ना मसाले का अच्छा सा फ्लेवर चला जाए और बहुत ही फ्लेवरफुल जो है ना हमारा जो मसाला है ना अच्छे से मसाला जो है बॉल्स जो है अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले मसाले को। बहुत ही टेस्टी दोस्तों ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। देखिए इस तरह से हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। इस स्टेज पे हम जो पालक की प्यूरी जो दोस्तों हमने बना के रेडी करी थी ना वो इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं ना दोस्तों, एक बार इस तरीके से इनको पालक की सब्ज़ी को बना के दीजिएगा तो उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। और रोज़ आपके घर में ये डिमांड होगी कि इस तरह के हमको palak kofte बना के दीजिए। देखिए अच्छे से हमने पालक को भी इसके साथ मिक्स कर लेना है। आप इस स्टेज पे ही आप कलर देख सकते हैं कितना ही शानदार कलर आ चुका है। बहुत ही फ्लेवरफुल जो है दोस्तों ये सब्ज़ी बनती है। तो, तो इस सब्ज़ी के आगे ना शाही पनीर जैसी सब्जियां भी फेल होने वाली हैं। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा। अब इसको हम ढक के पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए दोस्तों तीन से चार मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं जो ऑयल है वो ऊपर आना रिलीज़ हो चुका है। इस स्टेज पे हम डाल देंगे अमूल बटर। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप अमूल बटर का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इस स्टेज पे आप देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। एक छोटे चम्मच देसी घी का भी डाल सकते हैं।
अगर आप घी भी नहीं डालना चाहते तो एज इट इज़ ऐसे भी खा सकते हैं, तब भी ये सब्ज़ी दोस्तों बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ढक के पका लेंगे दो मिनट के लिए। ये देखिए अच्छे से जो है सब्ज़ी जो है हमारी बन के तैयार हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों, दूध, ब्रेड और पालक का यूज़ करके हमने मज़ेदार सी जो रेसिपी है बना के तैयार कर ली है। इस डिश में हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसको हम सर्व कर लेंगे। ये देखिए मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, कितनी ही शानदार सी जो है हमारे palak kofta जो है बनके रेडी हो चुके हैं। अब मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमारी शानदार सी palak kofta की जो रेसिपी है बनके तैयार हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी अपने फीडबैक्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। देखिए मज़ेदार सी रेसिपी को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।